हेलो फ्रेंड्स, unbox service में आपका स्वागत है। दोस्तों, कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि बाउल के अंदर कितने दिन में पानी चेंज करना चाहिए। दोस्तों, आज मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा कि पानी कितने दिन में चेंज करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल को SCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह का जानकारी मैं लाता रहता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं कितने दिन में पानी चेंज करता हूं। दोस्तों, मैं लगभग 20 से 25 दिन में पानी चेंज करता हूँ। आप लोग सोच रहे होंगे कि इतने लंबे समय तक मैं पानी चेंज करता हूँ फिर भी मेरा फिश क्यों नहीं कुछ होता है। दोस्तों, मैं अपना पानी को साफ़ रखने का कुछ ट्रिक अपनाता हूँ। मैं कुछ वीडियो बना दूंगा उसके लिए आपको अलग से। दोस्तों, आपको मैं जब मैं फ़िश रखता था घर पे, नया फ़िश लाया था, उस समय मैं भी 3 से 4 दिन में पानी चेंज कर देता था। लेकिन मुझे धीरे धीरे एक्सपीरियंस हुआ, उसके बाद मेरा टाइम बढ़ता गया, लगभग 10 दिन फिर करता गया, 15 दिन। अब मैं 20 से 25 दिन में पानी चेंज करता हूँ, फिश को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन मैं आपको लिए मैं बता देता हूँ, जो नए यूजर है उनके लिए मैं बता देता हूँ कि अगर आप लोग गोल्ड फिश रखते हैं तो 7 दिन के अंदर पानी चेंज कर दीजिए, क्योंकि 7 दिन से ज़्यादा पानी आप रखिएगा तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है फिश को, क्योंकि इसमें क्या होता है कि आपको पानी साफ़ करने का तरीका नहीं पता है। इससे क्या होगा कि आपका फिश पे फंगस आ सकता है। इसलिए आप लोग क्या करिए कि आप लोग 7 दिन में पानी चेंज कर दीजिए। अगर आप लोग 2 गोल्ड फिश रखते हैं तो 7 दिन में चेंज कीजिए। अगर एक गोल्ड फिश है तो आप लोग 10 दिन में चेंज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों, अगर आपको पानी किस तरह से गंदा हो कैसे पता चलेगा, इसके बारे में बताता हूँ मैं आपको। दोस्तों, अगर आपका पानी में खाना घुल गया है, अगर आप लोग धुंधला पानी दिख रहा है, आपको मैं दिखा देता हूँ एग्जाम्पल के तौर पे। देखिए, इस तरह का अगर पानी आपका घुल गया है, गंदा हो गया है, पीला पड़ गया ज़्यादा, तो आप लोग उस समय पानी चेंज कर दिया कीजिए। आप ज़्यादा दिन तक वेट मत कीजिए, क्योंकि इससे प्रॉब्लम हो सकता है फिश को। दोस्तों, और मैं मतलब पानी साफ रखने का तरीका एक और मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग खाना मतलब देखिए कि पानी में तो घुलता नहीं है ना, जितना फिश खा ले आराम से उतना ही खाना दीजिए। और पानी में मतलब ऐसा दाना दीजिए जो कि पानी में नहीं घुले, क्योंकि कुछ जो आते हैं सस्ते मार्केट में उससे पानी ज़्यादा गंदा होता है। आप लोग उस तरह का फूड अवॉइड कीजिए। आप लोग मैंने फीड फूड कौन सा देना है उसके लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ, आप जाके चैनल पर जाके देख लीजिएगा। चलिए, इस वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को SCRIBE कर लीजिएगा। Thank you.